केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे सहयोगी स्री मत्री निर्मला सितारमन जी, स्री राव इंद्रजित्ची, पंकर चौदरी जी, स्री भागत्र श्राव कराड जी, अन्य सभी महानुभाव, देवी और सज्जनों बीते वर्षों में, मिनिस्ट्री अब फाइनांस और मिनिस्ट्री अब क्वर्परेट एफर्स, उन्होंने अपने कार्य के द्वारा, सही समय पर सही निर्णव के द्वारा, अपनी एक लीगसी बनाई है, एक बहत्रीन सफर तै किया है, आप सभी इस विरासत का हिस्टा है, देश के सामान ये जन के जीवन को आसान बनाना हो, या फिर देश की अर्थेववस्था को ससक्त करना हो, बीते 75 वर्षों में, अनेग सांथियों ने बहुत बड़ा कंट्रिबिशन किया है, ये आइकनिक वीक, ऐसे हर साथी को, अतीत के ऐसे हर प्रयास को, जीवन करने का आउसर है, आज हाजी के अमरित काल में हम, अपने इस अतीत से प्रेणित होकर, अपने प्रयासों को और बहतर कर सके, ये इस दिशा में, बहुत अच्छा कदम है, आज यहां, रुपए की गव्रवशाली आत्रा को भी दिखाया गया, इस सफर से परिचित कराने वाली डिजिटल प्रद्रशनी भी शुरू हुई, और आज हादी के अमरित महुत्षभ के लिए समर्पित, नए सिक्के भी जारी किये गए, यह नए सिक्के, देश के लोगों को निरंतर, अमरित काल के लक्ष याद दिलाएंगे, उन्हें राष्ट के विकास में योगदान के लिए प्रेरीद करेंगे, अगले एक हप्ते में, अनेक कारकम आपके विभाग के द्वारा होने वाले हैं, इस अमरित कारे से जुड़े सभी विभागों को, आपकी हर छोटी मुटी काई को, मैं बहुत बहुत सुपक्वामनाएं देता, साथियों, आजहादी का ये अमरित महोत्सव, सिर्फ 75 वर्षों का उत्सव मात्र नहीं हैं, बलकि, आजहादी के हमारे नायक नाईकाओं ने, आजहाद भारत के लिए जो सपने देखे थे, उन सपनों को सेलिब्रेट करना, उन सपनों को परिपूर्ण करना, उन सपनों में एक नया सामर्त भरना, और नए संकल्प लेकर के आगे बढ़ने का ये पल है, आजहादी के लंबे संगर्स में, जिसने भी हिस्सा लिया, उसने इस अंदोलन में एक अलग डाइमेंशन को जोड़ा, उसकी उर्जा बढ़ाई, किसी ने सत्यागर्य का रास्ता अपनाया किसी ने अस्त्र सस्त्र का रास्ता चुना किसी ने आस्था और अध्यात्म का रास्ता चुना तो किसी ने इंट्रलेट्ट्वली आज़ादी की अलग को जगाने में अपनी कलम की ताकत का उप्योग किया किसे ने कौट कचरी में मुकदमें लड़कर के देश की आज़ादी में एक नई ताकत भरने का प्यास किया इसलिए आज जब आया हम आज़ादी के 75 वर्ष का पर्व मना रहे हैं तो प्रत्य देश्वासी का कर्तव है कि वो अपने अपने स्तर पर अपना कोई विशिष्ट योगदान राष्ट के विकास में जरूर जोड़े आप देखिए अगर हम राष्ट के तोर पर देखे तो भारत ने बीते आठ वर्षों अलगर आयामों पर नित्य नूतन कदम उठाये हैं नवीन काम करने का प्रयास किया है इस दोरां देश में जो जन्भागीदारी बढ़ी उन्होंने देश के विकास को गती दी हैं देश के गरीब से गरीब नागरी को ससक्त किया है स्वच्छ भारत अभ्यान ने गरीब को सम्मान से जीने का अउसर दिया पक्के घर, बिजली, गैस, पानी, मुप्त इलाज जैसी सुभिधावं ने हमारे गरीब की गरीमा बढ़ाई हमारे नागरीकों के आत्मविस्वास में एक नई उर्जा भर दी और साथ साथ सुभिधा भी बढ़ाई कोरोना काल में मुप्त राशन की योजना ने असी करोर से अधिक देश वास्यों को भूख की आशंका से मुक्ति दिलाई देश के आधे से अधिक आबादी जो देश के विकास के विमर्ज से फॉर्मल सिस्टिम से बंचित थी एक्स्लूडेर थी उसका इंक्लूजर हमने मिशन मोड़ पर किया फाइनांसल इंक्लूजर का इतना बड़ा काम इतने कम समय में दुनिया में कहीं नहीं हुआ है और सबसे बड़ी बात देश के लोगों में अभाव से बाहर निकल कर सपने देखने और सपनों को साकार करने का नया होसला हमें देखने को मिला साथियों आजादी के साथ दसक बाद ये जो इतना बड़ा परिवर्तन आया है उसके केंद्र में पीपल सेंट्रिक गवर्नंस है गुड गवर्नंस का लगातार प्रयास है एक समय था जब हमारे देश में नीतियों और निनने गवर्नंस सेंट्रिक होते थे यानि किसी योजना के शुरू होने के बाद ये लोगों की जिम्मेदारी थी कि वो सरकार तक पहुँचकर उसका लाब उठाएं इस तरह की ववस्ता में सरकार और प्रशासन दोनों की ही जिम्मेदारी कम हो जाती थी अब जैसे किसी गरीब छात्र को पढ़ाई के लिए आर्थिक मदद के जरूरत होती थी तो पहले वो अपने परिवार अपने रिस्तेदारों या फिर दोस्तों से मदद लेने के लिए मजबूर था इसी काम के लिए सरकार की जो भी योजराय थी उसमें इतनी जादा प्रक्रियाए होती थी कि वो उस मदद को पाने के लिए आगे ही नहीं बढ़ता था उस प्रक्रिया में थकान महसूस करने लग जाता था इसी तरह अगर किसे एंटर्परिनर किसी व्यापारी कारोबारी को लोन की जरुत होती थी तो उसे भी अनेक जगह चक्र लगाने पड़ते थी अनेक प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता था अक्सर ये भी होता था कि अधूरी जानकारी की वज़े से वो मंत्राले की वैबसाइट तक भी नहीं पहुच पाता था ऐसी मुश्किलों का नतीजा ये होता था कि छात्र हो या व्यापारी अपने सपने बीच में ही छोड़ देता था उन्हें पूरा करने के लिए कदम ही नहीं उठाता था पहले के समय गवर्मेंट सेंट्रिक गवर्नेंस का देश ने बहुत बड़ा खाम्याजा उठाया है लिकिन आज 21 सदी का भारत पीपल सेंट्रिक गवर्नेंस के अप्रोच के साथ आगे बढ़ा है यह जनता ही है जिसने हमें अपनी सेवा के लिए यहां भेजा है इसलिए हमारी यह सर्वोच्य प्राथ्वित्ता है कि हम खुद जनता तक पहुंचे हर पात्र व्यक्ति तक पहुंचना उसे पूरा लाब पहुंचाना यह दाइत्वा हम पर है अलग-अलग मंत्राओं के अलग-अलग वेबसाइटों के चक्कर उसे लगाने से बेटर कि वो भारत सरकार के एक पॉर्टल तक पहुंचे और उसकी समस्या का समाधान हो आज जन समर्थ पॉर्टल लॉंच किया गया है वो इसी लक्ष के साथ बढ़ाया गया है अब भारत सरकार की सभी क्रेडिक लिंग स्कीम्स अलग-अलग माइक्रो साइटों पर नहीं बल्कि एक ही जगह पर उपलब्द होगी इस जन समर्थ पॉर्टल छात्रों का एंट्रेप्रेनर्स का व्यापारियों का किसानों का जीवन तो आसान बढ़ाय गही उन्हें अपने सपने पुरे करने में भी मदद करेगा अब छात्र आसानी से जानकारी ले पाएंगे कि कौन सी सरकारी योजरा का उन्हें सबसे ज़्यादा लाभ होगा वो कैसे उसका फाइदा उठा सकता है इसे तरह हमारे युवान आसानी से यह तर कहर पाएंगे उन्हें मुद्रा लोन चाहिए या स्टार्ट अप इन्या ल एक बड़ा प्रेठ्वम मिला है और जिब लोन लेने में आसानी होगी कम से कम प्रक्रियाएं होगी तो यह भी स्वाभाविक है कि ज्यादा से ज्यादा लोग लोन लेने के लिए आगे आएंगे यह पोर्टल स्वरोजगार को बढ़ाने में सरकार की योजनाओं को सभी ल देश के युवाओं को विशेश रुप से बढ़ाई देता हूँ आज यहाँ इस कारकम में बैंकिंग सेक्टर के दिग्यत भी बहुद्यूद है मेरा उन से आग रहा है कि सारे बैंकर्स भी जन समर्द पोर्टल को सफल बनाने के लिए युवाओं को लोन मिलना आसान बढ साथियों कोई भी सुधार हो रिफॉर्म हो अगर उसका लक्ष पस्त है कि इंप्लिमेंटेशन को लेकर गंबीरता है तो उसके अच्छे दंतिजे भी आनात ताय है बीते आठ वर्सों में देश ने जो रिफॉर्म किये हैं उनमें बड़ी प्राप्विक्ता इस बात को भी दी गई है कि हमारे देश के युवाओं को अपना सामर्द दिखाने का पूरा मोका मिले हमारे युवा अपनी मन चाही कंपनी आसानी से खोल पाएं वो अपने पासनी से चला पाएं इस ओर जोर दिया गया है साथ क्यों रिफॉर्म्स यानि सुधार के साथ ही हमने जिस बात पर फोकस किया है वो है सरली करण सिंप्लिफिकेशन केंद्र और राज के अनेक टैक्सों के जाल की जगए अब जी एस्ट ने ले ली है और इस सिंप्लिफिकेशन का नतीजा भी देश देख रहा है अब हर मैं जी एस्टी कलेक्सेन एक लाग करोड से रुपिये के पार जाना सामान्य बात हो गई है एप एफो रेजिस्टेशन की संख्या में भी हम लगातार बढ़ोतरी देख रहे हैं सुधार सरली करण से आगे बढ़कर अब हम सूगम व्यवस्था का निर्मार कर रहे हैं जेम पो हुआ है इसमें भी खरीद का आकड़ा एक लाग करोड को पार कर रहा है आज देश में निवेस्ट करने के लिए कहां कहां संभावना है वो जानकारी इन्वेस्ट इंडिया पॉर्टल के माध्यम से आसानी से उपलब्द है आज अनेक तरह की क्लियंसिस के लिए सिंगल विंडो क्लियंस पॉर्टल है इसी कड़ी में ये जनसबर्थ पॉर्टल भी देश के युवाओं देश के स्टार्ट अप्स को बहुत मदद करने वाला है आज हम सुधार सरलिकरं सुगम्ता की शक्ति के साथ आगे बढ़ते हैं तो सुविधाओं का नयास्तर प्राप्त होता है सभी देश वास्यों को आधुनिक सुविधाय देना उसके लिए नीत नए प्रयास करना नए संकत लेकर उन्हें सिद्ध करना हम सभी का दाइत्व है साथियों बीते आथ वर्षों में हमने दिखाया है कि भारत अगर मिलकर कुछ करने की ठान लें तो पूरी दुनिया के लिए एक नई उमीद बन जाता है आज दुनिया सिर्फ एक बड़े कंजुमर मार्केट के रुप में ही नहीं बलकि एक समर्थ गेम चेंजर क्रियेटिव इनोवेटिव इकोसिस्टिम के रुप में आश्चा और अपेक्षाओं से हमारी तरफ आज दुनिया देख रही है दुनिया के एक बड़े हिस्से काओं बारत से समस्याओं के समयधान की अपेक्षाएं हैं यह इसलिए संभव हो पा रहा है क्योंकि बीते आठ सावा में हमने सामान्य भारतिये के विवेक पर भरोसा किया हमने जनता में ग्रोथ में इंट्रिजन पार्टिसिपन्स के विश्वात रहा है कि जो भी टेक्नलोजी सुसासन के लिए लाई जाएगी उसे देश की जनता स्विकार करेगी और सराहेगी इसी जन्विश्वात का परड़ाम दुनिया के सर्वस्रेज डिजिटल ट्रांजेक्शन प्रेटफॉर्म स्वाप प्रेना की है सब के प्रयास क है देश्वासी आत्मंदिर भर भारत अभ्यान से वोकल्फ और लोकल जैसे अभ्यानों से भावनात्म ग्रुप से जुड़ गए हैं इसमें अब आप सभी की मिनिस्ट्र आप फाइनस और मिनिस्ट्र आप कॉर्परेट एफेस की भूमिका बहुत बढ़ गई है अब हमें योजनाओं के सेचुरेशन तक तेजी से पहुंचना है हमने फाइनसल इंक्लूजिन का प्रेटफर्म तयार किये हैं अब हमें इनके सदुप्यों को लेकर जाग रुकता बढ़ा रही है जो फाइनसल जॉलूशन वारत के लिए तैयार किये है वो अब दुनिया के दूसरे देशों के डागरिकों को भी समाधान दे इसके लिए भी प्रयास होना चाहिए हमारे बैंक हमारी करंसी इंटरनेशनल सप्लाई चेन का इंटरनेशनल ट्रेड का व्यापक हिस्ता कैसे बने इस पर भी फोकस जरूरी है मुझे विश्वाथ है कि आज आदी के अमरित काल में बहतर फाइनशल और कार्परेट गवरननस को आप निरंतर प्रोट्षाइट करते रहेंगे आज इस समाहरों के लिए और 75 स्थान पर जो भी साथी बैटे हैं इन सब को अनेक अनेक सुबकामनाय देते हुए मैं मेरी वाणी को विराम देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद झाल